Hi friends, welcome back to my channel the Uniqe Plants'world में आपका स्वागत है। और आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ मैं टॉप टेन प्लांट ऐसे शेयर करूँगी जो कि succulent प्लांट है और काफ़ी हार्डी होते हैं और सर्दियों और गर्मियों, समर या विंटर दोनों ही सीज़न में काफ़ी अच्छे से चलते हैं और कभी ख़त्म नहीं होते हैं आपके गार्डन में से। अगर आप इसको इस तरीके से ग्रो करेंगे तो सबसे पहला तो ये है सीडम अडोल्फी का प्लांट जो बेहद ही खूबसूरत है, कलरफुल है और देखने में भी बहुत ही प्यारा लगता है। तो ये सीडम अडोल्फी की वैरायटी है। तो आप देख सकते हैं इसमें थोड़ी सी रेडनेस है, उसका रीज़न है कि ये प्लांट जो है धूप में पड़ा रहता है, तो जिसकी वजह से इसके कलर जो है डार्क हो जाते हैं थोड़े से और देखने में फिर ये ऐसे फ्लावर प्लांट की तरह लगता है। तो एक छोटे से कंटेनर में मैंने इसकी कटिंग लगाई थी और कटिंग जो है इसकी चल पड़ी है। और उसके बाद है ये वाला जो मैंने कटिंग से ही तैयार किया है, इसको भी काफ़ी टाइम हो गया है और इसका कलर आप देख सकते हैं ज़्यादा ग्रीन है। तो पहले ये थोड़ा धूप में ही था, फिर अभी इसको कुछ ही टाइम हुआ है शिफ्ट किए हुए और लगभग एक डेढ़ महीना हो गया है, तो अभी इसके कलर ग्रीन हो रहे हैं। तो ये जो है मैंने इसको जो इसका लीफ है उससे ग्रो किया था, तो ये लीव्स इसमें थे तो उससे इसकी ग्रोथ जो है स्टार्ट हुई है। तो लीफ से अगर आप ग्रो करेंगे तो थोड़ा लैगी हो जाता है, अगर कटिंग से ग्रो करते हैं तो ये इस तरह का कुछ दिखता है, थोड़ी हैवी ग्रोथ का। तो आप ये नोटिस करना, इसके लीफ और कटिंग से जब हम इसको ग्रो करते हैं तो दोनों में इसकी जो ग्रोथ है अलग देखने को मिलती है। कटिंग जो है हमेशा हेल्दी ही होती है और जो सीड लीफ होते हैं वो थोड़ी सी ब्रांच कमज़ोर होती है क्योंकि वो नई ब्रांच होती है इसीलिए। और ये थोड़ा सा मिक्स से उसमें पड़ा है सनलाइट में, धूप भी है शेड भी है, तो इसकी वजह से इसके कलर भी कुछ इस तरह के हैं। तो ये तो पहला प्लांट है, आप चाहे सर्दियों में ग्रो करें चाहे गर्मियों में, ये हमेशा आपके पास बना रहता है। और नई से नई इसकी कटिंग जो है लगाते रहना चाहिए। ये नहीं है कि पॉट में लगा हुआ है और आप इसको ऐसे ही छोड़ दें, क्योंकि कोई भी प्लांट हो, चाहे परमानेंट हो चाहे succulent हो, तो कभी ना कभी उसके ख़त्म होने के चांसेस रहते हैं। तो सेकंड है ये रूबी नेकलेस का प्लांट, ये भी एक succulent प्लांट है, बहुत ज़्यादा हार्डी है। इसको भी हम चाहे गर्मी में लगाएं चाहे सर्दी में लगाएं, ये दोनों ही मौसम में काफ़ी अच्छे से चलता है। येलो कलर के इस पे छोटे-छोटे फूल आते हैं और अभी इस पे एक ही फूल काफ़ी दिनों से खिल रहा है, लेकिन अभी मुझे लग रहा है इसकी ग्रोथ देख के कि इस पे हैवी फ्लावरिंग होगी, क्योंकि अभी ये काफ़ी हेल्दी तरीके से ग्रो हो रहा है। पहले मैंने इसको थोड़ा सा शेड में रखा था तो क्योंकि मुझे इसके कलर जो है ग्रीन ही पसंद है, ये पर्पल वाले इतने नहीं, लेकिन आजकल जो इसकी ग्रोथ है वो काफ़ी देखने में खूबसूरत है, हेल्दी है। पर्पल इसकी स्टेम होती हैं और उसी के साथ इसकी जो लीव्स हैं वो भी इस तरह से हो जाती हैं। तो आप देख सकते हैं ऊपर ऊपर से थोड़ा ये ग्रीन है, इसका रीज़न यही है कि मैंने इसको कुछ ही टाइम पहले धूप में जो है इसकी फेसिंग जो धूप की तरफ कर दी है।
और ये प्लांट जो है आप कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं, लेकिन आप इसको एक लीफ से भी ग्रो कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक इसका लीफ जो है काफ़ी टाइम से मेरे पास यहाँ पे ग्रो हुआ पड़ा है। तो कभी भी मैंने शायद इसकी वीडियो शेयर नहीं की है किसी चैनल पे, तो आज मुझे मौका मिला है। तो क्योंकि छोटे छोटे से मेरे पास प्लांटर्स हैं तो उनमें फिर पता नहीं चलता है जब वीडियो बनानी होती है, तो इसकी रूट इसके अंदर ही रह गई है। तो काफ़ी टाइम से ये मेरे पास है और इसका जो लीफ है काफ़ी मतलब हेल्दी है, मोटा है और कंपैरेटिवली बाकी जो इसके लीव्स होते हैं। तो इसको जो है आप इसकी जो एक रूट है वो देख सकते हैं। इसको मैंने सुना था कि लीफ से ये ग्रो नहीं होता है, मैंने ट्राई भी किया था जब घर में थी तो नहीं हुआ था, लेकिन यहाँ पर इसका जो लीफ है अपने आप गिरा है और अपने आप ही ग्रो हो गया है। तो इसकी कटिंग भी आप जब मर्ज़ी चाहे लगा सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं और इनकी कटिंग भी लगाते रहना चाहिए क्योंकि जो कटिंग होती है वो मेन प्लांट से ज़्यादा हेल्दी होती है और ग्लोइंग होती है, मतलब ग्लो करती है, काफ़ी इसमें फ्रेशनेस होती है। तो इस तरह से ये एक रूबी नेकलेस का succulent प्लांट है। सर्दी और गर्मी दोनों में ही चलने वाला एक खूबसूरत हैंगिंग प्लांट है। तो यहाँ से अभी इसके जो ये ब्रांचेस हैं ख़राब होने लगे हैं क्योंकि काफ़ी टाइम से है, जब नीचे को वेट ऐसे पड़ता है, कंटेनर या पॉट छोटा होता है तो इस तरह से प्रॉब्लम आती ही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके लीव्स कितने बड़े बड़े हैं और अभी मुझे ज़रूरत है इसको रिपोर्ट करने की, लेकिन मैं करूँगी नहीं क्योंकि मेरे पास स्पेस की कमी है। तो प्लांट हम जितने बढ़ाते जाएँगे फिर उतने ही बढ़ते जाएँगे। तो अभी तो मैं इसको कुछ नहीं करूँगी, एज it is ही रहने दूँगी। लेकिन उसकी, इसकी जो ऊपर की टॉप की येलो लीव्स हैं वो हुई पड़ी हैं, तो वो साइन होता है इसको रिपोर्टिंग करने का। तो ये खूबसूरत सा नेकलेस, रूबी नेकलेस का प्लांट है जिसको हम जो है हार्डी प्लांट बोल सकते हैं, Hardy succulent plant. और उसके बाद है ये गोस्ट प्लांट, ये भी काफ़ी हार्डी प्लांट होता है और इसके कलर काफ़ी खूबसूरत आते हैं, धूप में या शेड में रखे दोनों में ही काफ़ी खूबसूरत लगता है। और आप इसको गर्मी और सर्दी किसी भी सीज़न में ग्रो कर सकते हैं, लेकिन इसकी कटिंग भी लगाते रहना चाहिए। इसको आप लीव से भी बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। कुछ ही दिन पहले इनको मैंने इस वाले पॉट में शिफ्ट किया है, शैलो पॉट में एक वीडियो भी शेयर की थी। तो अभी इनकी रूट्स तो नहीं बनी होंगी क्योंकि कुछ ही दिन हुए हैं, हफ्ता भर भी नहीं हुआ है शायद, तो इन्हें थोड़ा टाइम लग जाता है। तो इसी के साथ echeveria है, echeveria भी काफ़ी हार्डी प्लांट होता है, आप सर्दी गर्मी दोनों ही मौसम में इसको लगा सकते हैं। लेकिन echeveria की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं, कुछ डेलिकेट होती हैं जैसे ये वाला है, ये भी echeveria की ही वैरायटी है, तो ये डेलिकेट सा प्लांट है। लेकिन ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये काफ़ी हार्डी प्लांट है, हर मौसम में मेरे पास रहता है, चाहे बारिश का मौसम हो चाहे गर्मी और सर्दी का, तो हर मौसम में ये बना रहता है। इसको हम कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं और इस लीव से भी इसकी जो ग्रोथ है काफ़ी जल्दी स्टार्ट हो जाती है और हमेशा आपके गार्डन में ये बना रहता है। उसके बाद है एक बहुत ही खूबसूरत सा और काफ़ी बुशी हुआ पड़ा ये succulent प्लांट, जिसको चेन प्लांट बोलते हैं, जिप प्लांट भी बोलते हैं। तो एक छोटी सी कटिंग से मैंने इसको ग्रो किया है। तो आप इसकी ग्रोथ जो है देख सकते हैं कैसे इसके टिप और इसकी जो मीडियम मिड साइज़ मिड जो इसका पोर्शन है वहाँ से भी इसकी जो ग्रोथ है वो स्टार्ट हो रही है। तो आ, अभी इसका जो सीज़न है चल रहा है, इसी वजह से इसकी जो ग्रोथ है काफ़ी अच्छी खासी चल रही है। नर्सरीज भी मैंने देखा है कि काफ़ी खूबसूरत इसके कलर आ रहे हैं, लेकिन जो मेरे पास ये प्लांट है इसको अभी ट्रिमिंग की ज़रूरत थी। तो मुझे लगता है नवंबर में या अक्टूबर नवंबर में इसकी ट्रिमिंग अगर मैं करती तो और भी ज़्यादा ये खूबसूरत होता, लेकिन फ़िलहाल मैं इसको नहीं छेड़ूंगी, इस सीज़न में ऐसे ही ये बना रहेगा। इधर उधर इसकी कटिंग गिरती रहती है और उसी से अपने आप ये ग्रो होता रहता है। तो इसको भी आप गर्मी सर्दी दोनों ही मौसम में ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इसको मैं गर्मियों में लेकर आई थी और मदर के पास भी मैंने इसकी कुछ कटिंग दी थी और वहाँ पर भी इसने एक सीज़न जो है गर्मी का निकाल लिया है। उसके बाद है ये सीडम की वैरायटी ग्रीन मॉस। ये भी बहुत ही प्यारा और ख़ूबसूरत प्लांट है, succulent प्लांट है। इसको भी हम कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं और हर मौसम में आपके गार्डन में बना रहता है। तो इस तरह से छोटे छोटे से इसके लीव्स और ब्रांचेस होती हैं, बुशी होता है और लैंडस्केपिंग में इस तरह के प्लांट्स जो हैं काफ़ी यूज़ किए जाते हैं और सुंदर भी लगते हैं। तो अगर आप प्लांट अरेंजमेंट करना चाहते हैं तो इसको यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद है मेरे ख्याल से सबसे हार्डी मेरे पास यही प्लांट है एक, जो कि हर तरह के मौसम में, हर पॉट में, हर मिट्टी में ये मेरे पास चल जाता है। एक इसका पत्ता भी जब गिर जाता है तो वहाँ से भी इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। तो ये भी एक succulent प्लांट है स्ट्रिंग ऑफ टीयर्स का। तो ये मदर प्लांट है। मदर प्लांट की ग्रोथ इतनी अच्छी नहीं है क्योंकि मेच्योरिटी आ जाती है, प्लांट फिर अपनी जो ग्रोथ है थोड़ी स्लो कर देता है। लेकिन इसमें से जो मैंने कटिंग्स वगैरह इधर उधर निकाल के लगाई हुई हैं वो काफ़ी अच्छे से और काफ़ी फास्ट ग्रो करती हैं। तो ये इसका लीफ है, एक मैंने मिट्टी में ऐसे ही दबा दिया था, तो अभी इसकी जो रूट है वो बन चुकी है। तो इसको लीफ और कटिंग से हम आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसमें फूल भी बनते हैं, तो आगे जो सीज़न आएगा उसमें फूल भी आएंगे इस पर। और इसको भी सर्दी गर्मी किसी भी मौसम में हम लगा सकते हैं। हार्डी प्लांट है, इसकी भी कटिंग लगाते रहें तो हमारे पास ये हमेशा ज़िंदा रहता है।
तो ये भी बेसिकली एक succulent प्लांट है। उसके बाद है ये छोटा सा बहुत ही प्यारा सा छोटे छोटे लीव्स वाला प्लांट, इसका नाम सीडम है, ये डेजी फाइलम सीडम है और काफ़ी खूबसूरत होता है। तो मेरे पास तो ये भी हार्डी तरीके से ही ग्रो हो रहा है, कभी भी ख़त्म नहीं हुआ है ये प्लांट। और इसकी जो कटिंग है अपने आप इधर उधर गिरती रहती है तो मैं इसको मिट्टी में ऐसे ही रख देती हूँ, वहीं से इसकी रूटिंग स्टार्ट हो जाती है और प्लांट बन जाता है। तो इसमें मैंने काफ़ी टाइम से लगाया हुआ है और शायद जब मैंने ये चैनल स्टार्ट किया था तभी इसको मैंने ग्रो किया था और इस चैनल को स्टार्ट किए हुए पूरा वन ईयर होने वाला है। तो वन ईयर में लगभग दस महीने हो चुके हैं इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो गई थी, लेकिन मैंने ट्रिमिंग कर दी थी, कुछ कटिंग मैंने घर में लेके जानी थी तो फ्लोर को टच हो रही थी तो ख़राब हो रही थी, फिर मैंने इसकी ट्रिमिंग कर दी। अब इस पर नई ग्रोथ नज़र आ रही है। तो सर्दी गर्मी जब मर्जी मैं इसको ग्रो करूँ ये भी ग्रो हो जाता है। तो ये भी एक succulent प्लांट है, आप इसको हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हैं, काफ़ी बुशी हो जाता है, देखने में काफ़ी प्यारा लगता है। तो ये भी एक Hardy succulent प्लांट है। उसके बाद भी ये सीडम की वैरायटी है और ये भी हार्डी प्लांट है, मेरे पास हमेशा रहता है। सर्दी गर्मी दोनों ही मौसम इसने निकाल दिए हैं, कभी भी ये प्लांट ऐसे ख़त्म नहीं हुआ है। हाँ, थोड़ी सी डलनेस इसमें आ जाती है, लेकिन जब मैं इसके पुराने लीव्स झाड़ देती हूँ, रिमूव कर देती हूँ, तो अपने आप फिर ये नई ग्रोथ स्टार्ट करता है और बुशी हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं छोटी सी कटिंग, जैसे ये पॉट है इसमें मैंने ऐसे ही कटिंग लगाई थी और ये बुशी बन गया और पूरा पॉट भर गया है। तो यहाँ पे भी कुछ कटिंग जैसे मैं गिरा देती हूँ तो इसमें भी ये ऐसे ही ग्रो होगा और ये अभी ये बुशी भी हो रहा है, तो इसको भी आप कटिंग से लगा सकते हैं। बाद है स्ट्रिंग ऑफ बनाना, ये तो काफ़ी हार्डी प्लांट है और हर आ, मतलब कि कॉमन प्लांट है ये, इतना ये नहीं है कि मिलता नहीं है, हर मौसम में चलता है। succulent प्लांट है, सर्दी गर्मी जब मर्जी आप इसकी कटिंग लगाने लग जाती है। तो एक लंबी ब्रांच थी इसकी लैगी सी, मैंने इसको राउंड शेप में इस तरह से रख दिया था, तो अभी इसकी रूट्स बनी है। तो इसको बुशी करने का ये एक आसान सा तरीका है, आप इसको कटिंग किए बिना इसकी लंबी ब्रांच को इस तरह से रख दीजिए तो ग्रो हो जाता है और बुशी हो जाता है। तो लास्ट में है ये एक कॉमन succulent प्लांट है, स्टिंग हार्ट टेंगल्ड हार्ट, ये भी बहुत ही खूबसूरत होता है, हर मौसम में चलता है। मेरे पास आप देख सकते हैं ये जैन का मौसम मंथ है और इसमें भी इसकी नई नई ग्रोथ जो है स्टार्ट हो रही है। और ये भी एक succulent प्लांट है, दोनों मौसम में कटिंग चल जाती है। तो ये आज के टॉप टेन ऐसे प्लांट्स मैंने आपको दिखाए हैं जो मेरे पास काफ़ी हार्डी तरीके से ग्रो हो रहे हैं, कभी ख़त्म नहीं होते हैं। तो आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करती हूँ, अच्छी लगे तो लाइक करना। फिर से मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।